आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ fariyali recipes, जो है sabudana vada. बाहर से बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है आधा कप sabudana, जिसे मैंने धो के पानी में भिगो के पाँच से छः घंटे के लिए रख लिया था, जिससे दाना अच्छे से फूल गया है, बिल्कुल कड़क नहीं है। तो इस तरीके से sabudana को भिगोने के बाद ये फूल गया है। और अब इसमें मैं यहाँ पर आलू, उबला हुआ आलू डाल रही हूँ। ये करीबन तीन मीडियम साइज़ के आलू थे जिसे मैंने उबाल लिया, मैश कर लिया। ये डाल, यहाँ पर मैं एक कटोरी करीबन मूंगफली का पाउडर ले रही हूँ। मूंगफली को सेक लिया, उनके छिलके निकाली और मिक्सी में पीस के डाल रही हूँ। और हरी मिर्च भी डाल दी है दो से तीन, और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा यहाँ धनिया डालेंगे, एक छोटी चम्मच तेल डालेंगे, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच सौंफ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि tikki बना लेंगे छोटी सी। तो इसके लिए पहले हाथों को ग्रीस कर लें तेल से, और थोड़ा सा हम लेंगे नींबू की साइज़ का थोड़ा सा मिक्स, और इसे हाथ में इस तरीके से लेंगे और ऐसे आप दबाएंगे हल्के हाथों से और इसे tikki का शेप दे दें। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। sabudana की खिचड़ी तो हम खाते ही रहते हैं, पर कभी-कभी हमें थोड़ा सा चेंज अच्छा लगता है और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं, बनाना भी इजी है। तो इस तरीके से ये tikki बना लेंगे और इसी तरीके से सभी tikki मैं बना के रख लेती हूँ। यहाँ पर मैंने ये पैन ले लिया है, थोड़ा सा इसमें तेल लिया है। हम इसे शैलो फ्राई करेंगे और ये सभी tikki हम इसे रख देते हैं और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे दोनों साइड अच्छा सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। थोड़ा सा ये अच्छे से फ्राई हो जाए नीचे से। थोड़े से ये फ्राई हो चुके हैं तो अब इसे हम पलटा लेते हैं और इसे अब हम दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन करेंगे। देखिए नीचे से ब्राउन हो गए हैं। एक बार दूसरी साइड से भी हल्का सा भी हम और इसे गोल्डन करेंगे। तो इस तरीके से हमें इसे गोल्डन ब्राउन करना है, जिससे अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाए और अच्छे से अंदर से सिक भी जाए।
तो ये देखिए अच्छे से हमने इसे फ्राई कर लिया है। बस इसी तरीके से हमें इन्हें फ्राई करना है। तो इसे निकाल लेते हैं। इस तरीके से बाकी tikki को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे sabudana ही क्रिस्पी वड़े तैयार हो गए हैं। तो आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं।